C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्दु थे कक्षा चे की संस्कृत की ध्वनी पाठ्य पुस्तक रुचिरा भाग एक शष्ठ वर्गाय संस्कृत पाठ्य पुस्तकम रुचिरा प्रथमो भाग हर पंच दशह पाठह मातुल चंद्र पृष्ठ संख्या 83 से पृष्ठ संख्या 87 तक यह इस रुचिरा प्रथम भाग का अन्तिम पाठह है कुत्र आगच्छसी मातुल चंद्र कुत्र गमिश्यसी मातुल चंद्र अतिशय विस्त्रित नीला काशह नईव दृष्यते क्वचि दवकाशह कथम प्रयाश्यसी मातुल चंद्र कुत्र आगच्छसी मातुल चंद्र कथमायासि नभोममगेहं मातुलकीरसि कथमनस्नेहं कदा गमिश्यसि मातुलचंद्र कुत आगच्छसि मातुलचंद्र धवलं तव चंद्रिका वितानं तारक खचितं सित परिधानं मह्यं दाश्यसि मातुलचंद्र कुत आगच्छसि मातुलचंद्र त्वरित में हिमाम श्रावय गीतिम प्रिमातुलवरधय में प्रीतिम किन्नायास्यसि मातुलचंद्र कुत आगच्छसि मातुलचंद्र शब्दार्था है प्रथम स्थम्भ में संस्कृत के शब्द हैं विती स्थम्भ में इन संस्कृत शब्दों का हिंदी अनुवाद है और त्रिती स्थम्भ में इन ही संस्कृत शब्दों का इंग्लिश अनुवाद है मातुलचंद्र चंद्र मामा अंकल मून कुतह कहां से From where? Atishayavistritah, ativishal Very stretched, extended Drishyate, दिखता है या दिखती है? It looks Kvachit, कहीं भी? Anywhere Prayasya si, जाओगे, अबलिक जाओगी Will go Geyham, घर को Home Kirasya, बिखेरते हो, बिखेरती हो Scatter Dhavalam, सफेद White Chandrikaavitanam, फैली हुई चांदनी Extensive Moonlight Tarakakha Chitam, तारों से शोभित Adorned with stars Sitaparidhanam, सफेद वस्त्र White Clothes Balagitam, साभिनयम, सस्वरम गायात Vitiya Abhyasah, पध्यांग्षान योजायात पुनह, इसके प्रथम स्तंभ में इस गीत का पूरवार्ध है और द्वितिय स्तंभ में उसके उत्तरार्ध लिखे हुए हैं आपको पूरवार्ध और उत्तरार्ध मिला करके एक अनुकूल पंक्ति का निर्मान करना है प्रथम स्तंभ मातुल किरसी तारक खचितम त्वरित मेहि माम अतिशय विस्त्रित धवलम तव वितिय स्तंभ सित परिधानम श्रावय गीतिम चंद्रिका वितानम कथम नस्नेहम नीला काशह त्रितियह अभ्यासह पद्यांग्षेशु रिक्तस्थानानि पूरयत क प्रियमातुल रिक्तस्थानम पृतिम ख कथम प्रयास्य से रिक्तस्थानम ग रिक्तस्थानम क्वचिदवकाशह ग रिक्तस्थानम रिक्तस्थानम दास्य से मातुल चंद्र ग कथमायासिन रिक्तस्थानम गेहम चतुर्थाह अभ्यासह प्रश्णानाम उत्तराणी लिखत क अस्मिन पाठे कह मातुलह ख निलाकाशह की दृशह अस्ति ग मातुल चंद्रह किम नकीरसि ग किम शावयतुम शिशुह चंद्रम कथायति ग चंद्रस्य सितपरिधानम कथम अस्ति पंचमह अभ्यासह उदाहरणानुसारम प्रदत्त पदानी संबोधने परिवर्तायत यथा चंद्रह चंद्र क शिश्यह ख गोपालह यथा बालिका बालिके क प्रियमवदा ख लता यथा भलम भल क मित्रम ख पुस्तकम यथा रविह रवे क मुनिह कविह यथा साधुह साधो क भानुह ख पशुह यथा नदी क देवी ख मानिनी शश्ठह अभ्यासह मन्जूशातह उपयुक्ता नाम अव्यय पदानाम प्रयोगेण रिक्तस्थानानी पूरयत यह कोश्ठक में पांच प्रश्णवाचक अव्यय दिये गए हैं यह अव्यय हैं कुतह कदा कुत्र कथम किम इनहीं अव्ययों को दिये गए वाक्यों के रिक्तस्थान में पूरा करना है ताकि एक सुन्दर और सार्थक वाक्य बन सके क जगन्नाथ पुरी रिक्तस्थानमस्ति क त्वं रिक्तस्थानम पुरीम गमिश्यसि ग गंगानदी रिक्तस्थानम प्रवहति ग तवस्वास्त्यम रिक्तस्थानमस्ति ग वर्षाकाले मयूराह रिक्तस्थानम कुरवंति सब्तमह अभ्यासह तत्सम शब्दान लिखत मामा, मोर, तारा, कोयल, कबूतर रुचिरा भाग एक अभी आप सुन रहे थे ये दोनी पाठे पुस्तक प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नेदिल्ली भारत प्रस्तुती C.I.E.T.